आप सभी कैसे हैं आशा करते हैं आप सभी अच्छे ही होंगे चलिए अब आज का टॉपिक शुरू करते हैं आज का टॉपिक क्लास 11 में फिजिक्स के लिए रहेगा तुकि पिछले सेसन में भी उसको कांटीनू करते आए हैं जो कि चैप्टर का नाम में गेटल प्रफरडेश अफ्यूक्स था उसमें हम विस्कोसिटी का डिस्कसन करते हुए आपको पिछले सेसन नहीं बचा जीए हैं कि इसकोसिटी किया थी टर्मिनल वेलोसिटी स्ट्रोक्स लाग ठीक है रिटिकल वेलोसिटी स्ट्रीम लाइन फ्लो इस्ट्रीम लाइन ट्यूब टर्बलेंट फ्लो यह सारी बाते जो हैं पिछले वीडियो में हो जीए आज बेसिक्टिन कुछ और को आपको बताएंगे त इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ता है जाके ताकि उसका फिर प्रूफ यानि डेरिवेशन आपको क्लियर हो सके तो इसको ध्यान में रखते हुए कुछ एक ज़रूरी जो पॉइंट्स हैं उनको आप ऐसे समझ लें ताकि आपनोली स्ट्रीम को अपलाई करते समय हमें कोई ना रहे जाए चलिए यह शुरू करते हैं एक पॉइंट रहेगा कि प्रिंस्पल आफ कंटिन्यूटी यानि प्रिंस्पल आफ कंटिन्यूटी किसको कहें तो आप इस्ट्रिम लाइन ट्यूब को पह जानी चुगे हैं जान चुगे हैं और एक आईएल इसका सी सबसे च्छाम क्या कहते हैं ऐसा लिक्विट एन आईएल लिक्विट तो सारी बात आ जाएगी उसमें तुम क्या कहेंगे इफ एन आईएल लिक्विट फ्लो थ्रू रूर इस्ट्रिम लाइन ट्यूब देन दा प्रोड़क्ट ऑफ एरिया एंट रलॉसिटी इस जैने राएक कोई लिक्विट फ्लोईंड है तो म क्या कहेंगे की ग्वाइट लिक्विट होना जाए पहली बात हुए जयester फ्लोव फ्लो में हो、 तो हम क्या कह रहा है की अवरी पॉंक in the tube, को कोई भी section में शहें यहां शहें इनिवर हर जेगे के- कि वहाँ पर का अरिया हो वहाँ पर की जो वेलोसिटी हो लिकुट की वह हमेशा कॉंस्ट रहेगी जैसे कि हमानि इए पॉönंट पर हम धरी कंसिडर करे है यहां का एरिया A1 है, तो यहां का एरिया A1 और velocity लिक्विटी विवर, मिलागे A2B constant है, कि किसी point B पे, A2B2, C पे A3B3, तो इसको क्या कहते है, principle of continuity बहुत है, उसको भी है, क्या मैं मिला, कि A1B1, A1B1, यहां भी वालूम नहीं है, गलोसिटी है, A1B1, is equal to A2B3, is equal to A3B3, is equal to A1, is equal to constant, और वो constant होगा, किसके equal, mass upon rho, rho that is density of the liquid, and M is the mass of liquid flowing per second, तो M upon rho के equal वो होगा, अब यह M upon rho के equal को होगा, यह आप समझ सकते हैं, mass upon density से क्या रंता है, आप देरा ध्यांदे, mass upon density है, यह M upon rho, यह mass upon rho, यह mass upon rho से, तो mass upon density से क्या बनता है, वालू, अब वालू खुद क्या होता है, area into any one side, any one side, यहनी three dimension की बात करता है, वालू, तो area होना जाए, any one side होना जाए, तो area, यह, और any one side का जरा, यहाँ बेर समझने की जरूरत है, यह जो velocity है, speed है, liquid की, यह per second जितना liquid निकल जाता है, यानि वो जाने लेंथ का गाम करता है, क्योंकि, speed actually क्या है, length, यानि distance है, length per second, यानि, यह second में कितनी length को जाता है, यानि liquid एक second में कितनी length को cover कर रहा है, इसका मतलत, per second में अगर देखें, तो speed या velocity भी क्या काम करती है, यह length का काम करती है, मलब एक dimension का का काम करती है, speed या velocity, तो basically आप जरूर धियाद रखें कि speed या velocity को हम एक dimension की तरीके से यानि एक any one side के तरीके से हम उसका इस्तेमाल कर सकते हैं बड पर one second जब हम लोग बास तो speed की definition ही हम लोग यह रहते हैं तो speed या velocity का हम एक dimension की तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं तो area into any one side और any one side का क्का कौन कर जाएगा बड़ोसी तो आप खो समझ जाओं में वालूम को कहते हैं area into V कह सकते हैं और वालूम खुद क्या था mass abundance जी इसका मतलब यह जो चीज़ें लिखी वो एक्वे ले क्या है वालूम यह क्या है वालूम यह क्या है यह क्या है वालूम का section मिला के क्या है तब constant जल रहा है एमपान रोके बड़ा करें अच्छा ही बातों यहां दिहां नेने की जब लोग कह रहें कि A B A1 B1 is equal to A2 B2 और जला रहे है A is equal to A3 B3 in general सभी क्या मिला के है एक रोके बड़ा करें तो सिरह मतला है अगर A1 B1 A2 B2 और रहे constant है तो in general गोले तो क्या करेंगे A B is equal to constant यह एम करेंगे कि A is proportional to 1 upon B यह यह बहुत जबरी meaningful वाज है कि A is proportional to 1 upon B मतलब area के velocity देखी जाये तो inversely होती है पर जहां में area ज्यादा वहाँ पर velocity निकल रहा है उसके velocity कम होगी यहां पे एरिया ज्यादा हो वहां पे वलोसिटी कम होगी। लेकिन जहां पे एरिया कम हो वहां पे वलोसिटी ज्यादा हो। इसको आप डेली लाइब में भी आप जानते हैं कि अगर ये जो एक टेम वाटर के लिए एक अगर पाइप आप लगाएं और देखें कि कहां तक उसका वाटर जा रहा है पानी जा रहा है लेकिन जहां से ओपन रहा है पाइप में अगर उस जगे में अगर आप फोड़ा पाइप में दबागे उसको ये थोड़ा सा उंगलिया थम अंगुठे की मतबस है तो आप आते की वही पाइप ये ज्यादा दूर गेर रहा है इसका आपने क्या कि एरिया कम किया और वो ज्यादा आपको लगता है कि ज्यादा इस प्यूट से गिरा दूर भी गिरा आप ज ये पॉइंट्स आप लियर रखें बहुत ही ज़रूरी है ये मीनिंफुल है कि A और B का प्रोड़क्ट वालूम के बराबर होता है और वालूम बहुत ना समौन देंसी के इवर होता है तो चलिए अब ये और पॉइंट के हम लोग डिसकस्न कर लेते हैं अब आप आप हिसके एनर्जी है एक लोइंग लिकुड में और यहां आप यह कह के जलनें कि वह एनर्जी नर्जी प्रसर के फोर्म में यहां कंसिडर करनी जीये और यहां प्रसर एनर्जी वोजयेगी एक हम बात कर सकते है कि भी इसमें velocity भी है, liquid के particles flow कर रहे हैं, उसमें kinetic energy की भी है, और liquid flow कब करता है, यह भी हमें सब मालूम है, हम समझाते हैं, कि flow तभी करता है जब level का difference है, यानि liquid या heat या जो charge है, इन सप्पे वहली बात दाग हो थी जब level का difference हो, तभी flow मिलता है, यानि liquid from high level to the low level flow करता है, इसका मतलब, level की बार, यानि position की बार अगर आ गई तो, what is potential energy, potential energy by virtue, हम लो क्या कहते है, due to the position of something, तो अगर flowing liquid की position में बदलाओ है, इसका लोज में potential energy भी जाओ, ठीक है, तो different energies of flowing liquid में, यही energies की हम लोग इस कसम थोड़ा करेंगे, यह तो रहेंगी pressure energy, तो क्या बोलेंगे, pressure energy of flowing liquid is equal to pressure, actually pressure energy निकालने है, है वो क्या, है दो energy ही, तो pressure energy of flowing liquid is equal to energy को निकालने में, हम लोग क्या calculate करते है, work done, everywhere, यानि कोई भी time के अगर energy आपको निकालने है, तो हम वहाँ पे work done को ही consider करते है, तो कोई भी energy कहीं भी निकालनी हो, तो हमको, क्या कहना पड़ेगा, हम work calculate कर देखें कि pressure energy of flowing liquid is equal to work done, और work खुद क्या होता है, force into displacement, तो force हो गया, और displacement का मतलब है, कि liquid कितना आगे को flow कर गया, given time में कितना आगे को, यानि वो length displacement का काम कौन करेगा, length L, अब force को आप जानते हैं कि PL लिख सकते हैं कि, क्योंकि आप ने पढ़ रखा है कि pressure is equal to force upon area होता है, तो अगर F को लिखें, तो क्या हो जाएगा, PA हो जाएगा, तो F बन किया PA, और या L है, तो PAL मिलाके, पल या ऐसे आप बढ़ सकते हैं, और आप basically आप समझ सकते हैं, या प्रसर energy जो PL के इकवल कहे जाती है, यानि PL पल, और प्रसर energy पर unit volume अगर निकालनी है, तो पर unit volume का भ तो PL को किससे डिवाइड करें, AL मतलब volume, क्यों, क्योंकि area into any one side volume हो जाता है, तो area A हो गया, any one side L, तो PL को AL से डिवाइड करें, तो P, यानि, प्रसर energy पूरा निकला, तो PL, और क्या करेंगे, प्रसर energy पर unit volume मगर हमें कहनी है, तो क्या चेलाएगी, वो small E से डिवाइड की ज ​ और कायनइट में करें, मगर तो half Mb 10 को किससे डिवाइड करें खूरा वाइड करें, तो क्या चेलाएगा? देख लेगा, देख लेगा, इधर समझ देख, हाफ Mb, स्कॉयर को किससे डिवाइट कर रहे है, वालूं से, ठीक है, तो ये काइनेटिक नर्दी आपके पास आजाएगी, क्या, पर उनन वालूं, पर उनन वालूं, जैसा कि आप लिखा यहां किसा है, काइनेटिक नर्दी, पर उनन वालूं आपके पास आजाएगी, जब हापनी इसको अर्दीक को हम कैटली से डिवाइट करने में, क्या खास आगे, ये किसा खास आगी, मास अपान वालूं, मास अपान वालूं में देंस्टी बंका है, यानि इसको हम क्या लिख सकते हाफ, और देंस्टी को देख तो ये होगिया कैने टेक इनरजी पास आगे उनन वालूं, यहांदे हाफ रो इसको जहांदे, एम अपान वालूं आप लोग जा गह रहे है, रो गह रहे हैं, यही अमने आसको भी सुन्गा है, फिर पोटेंसल एनरजी, आप फ्लोईं लिट्ट, तो पोटेंसल एनरजी आ आप लिट्ट वालूं से डिवाइट करेंगे, तो आप अपान वालूं यही चैनि बन जाएगी रो से लिट्ट, यही रो इसके लिट्ट, तो आपने फाइनली क्या देगा, कि प्रसर एनरजी थी, गाइटिक अनरजी थी, और पोटेंसल एनरजी थी, साथ ही साथ प्रसर अनरजी परिविट्ट वालूं बोलेंगो, ती से बोलेंगी, कानेटिक अनरजी परिविट्ट वालूं बोलेंगी, तो आप रोजी से बोलेंगी, और प्रसर एनरजी परिविट्ट वालूं बोलेंगी, तो इस तरीके से तिको अनरजी होगी, अब अगला पॉइंट अपन प्रस्धेल एनर्जी पर उनिट वालूम, कानेटिक एनर्जी पर उनिट वालूम, और कोडिशन एनर्जी पर उनिट वालूम, देखा जाए, पूरी टेपने सम् 3 लाइं, 4 लाइं की है, बहुत कॉंप्लिकेटड आपको ना लगे, आप सीरे सीरे समक्ने की, यह तिनों जो ए सम्सुर्णियस ऐसे पर यूनियुट वालूम ये गया रहती है, किसी एकलिय व्लोइंग लिकृट के लिए हमेसा इनका सम ये व कॉंस्टेंट है all the three energies पर यूनियुट वालूम, that is the काने जिक energy per unit variable, pressure energy per unit volume, आज ओल है दा, potential energy per unit volume, देखिए the sum as constant, जियनि उन सब का मिलाके sum क्या चलता है, constant चलता है, और ये theorem बरनॉली के नाम पर ही, बरनॉली स्थोरम के टोर के बहिस जानी जा रही है, और इसमें और खास बात क्या है ये जो हे लाव कंजर outside of energy को hold करती है मतलब तीनो एनर्जीज अगर सम कहें ये pressure energy per unit volume हो गई ये kinetic energy per unit volume हो गई और ये potential energy per unit volume हो गई तो sum of all the three energies for unit volume is always constant कि इसका मतलब क्या हुआ कि added ma FROM कहीं pressure energy कम है तो वहां kinetic या potential बढ़के अपना balance बना लेगी या गही kinetic कम है या ज़्यादा है तो दूसरी वाली energy उसे साथ से adjust कर लेगी इसका मतलब इन आल तीनों मिलाके जो है हम ऐसा क्या result देंगी एक confirmed रहने वाला result देंगी तो चलिए इसा statement हम पढ़ देते हैं बाखी आपको अभी आपने समझा दू दिया ही है पर रोली स्थोर्म में क्या बोल रहे है वेन आईडियल लिक्विट फ्लोज इन आ इस्टिम लाइन ट्यूब दें एट एवरी पर्ट देंगी प्रसर एनर्जी, करनेटिंग एनर्जी एड पोडंसेल एनर्जी पर यूनिट वाजू में इस कौन से है रिपीट अगें कैसा लिक्विट? आईडियल लिक्विट कहां फ्लो कर रहा हो? स्टिम लाइन ट्यूब में स्टिम लाइन ट्यूब में मोशन में हो को इसे लिक्विट पर लागु करते हैं कि हर जगेपे याणि इस जगे पर भी तीनों अनर्जी सकते हैं या आप इसी तरीके से अंगेनत कोई भी पॉइट ले सकते हैं ओएड इवर इब रिपॉइंट ठीक है? तो तीनों अनर्जी सका जो सम है वो हमेंसा करें है कॉन्सेक्ट रहें जाए, किस पर लागु है, लेकिन यह सच है, क्या एक अग्यलिकुट होना जाए या नि जो गुरो कम्रिसबिल्टी वाला हो, नॉन विस्कस हो, ऐसा एक लिकुट क्या कहला था, अग्यलिकुट, वो कहाँ फ्लोगर है, स्ट्रिम लाइन हम अग्यलिकुट में और स्ट्रिम लाइन मोशन में होना जाए, डर्वी कर सकते हैं जबहले हो इससे सड्टो को फालो करवाले और हराल में अपनी टिप पे रखनेंगा, आग्यलिकुट होना चाहिए और स्ट्रिम लाइन समप्लिकुट होना जाए, अगर यह सार्थ फुल वेल हो रही है तो हम आगे इस बात को अपलाइड माने और वो क्या है when an ideal liquid flows in a streamlined tube then at every point the sum of pressure energy kinetic energy and potential energy per unit volume is constant that is P plus half rho V square plus rho G H is equal to constant as well as this theorem follows the love preservation of energy तो चलिये अब जो है अब हम लोग Bernoulli स्टोरम के derivation को जलिये देखते हैं तो अब लोग Bernoulli स्टोरम के derivation को देखें कि अभी आपने statement को देखे लिया है statement को ध्यान रखे अच्छे और इस statement में आपने क्या देखा कि यो per unit volume जो energies की उनी का रोल है उस proof के अंदर में यानी वही proof होके नाजे की per unit volume के लिए दिनो energies का जो sum है वो कैसा रहता है concept रहता है यही उतमे निकल के आने की बात है तो proof करते हैं proof of Bernoulli's theorem Bernoulli's theorem proof of Bernoulli's theorem की बाद हम लोग करते हैं तो जो Bernoulli है वो Swiss physics थे यानि Swiss से वो बिलॉण करते थे Swiss physics थे और उनका जो अपना जो समय रहा डिवरेशन रहा वो 1700 से 1782 के बीच का रहा थे 1782 के बीच का रहा थे Swiss physics थे Swiss physics थे ठीक है उन्हों ने यह statement और इसका derivation दिया अलग अपना रोल उनका और भी है mathematics में पी उनका अपना रोल रहा है तो जो है चलिए अब बर्नोरी स्टवरम के बारे में हम लोग आते हैं तो यह उनका एक अपना जीवन पर है कहलें कि Swiss को विलॉण करते और यह उनका कारिगाल रहा है 1770 से 1782 के बीच का वह अपना उनका जीवन है तो चलिए अब देखते हैं कि जैसे वो stem line flow की दो बात हम लोग करनी पड़ेगी तो यह एक stem line tube हम ने consider करते हैं तो यहां इस point गा यहां पे जहां से liquid क्या करेगा entry करेगा ना इसको point हम लोग x जेंस है और यहां पे liquid outlet होगा यहां से liquid निकल जाएगा यहां पे हम y point मालने ठीक है यहां का area of cross section जो हम कहना चाहें कि भाई यह area of cross section के वाला क्या है इसको भाई कह दे रहे हैं यह क्या है यह बन ओके और यहां पे जो liquid जो run कर रहा है यहां यहां जो liquid रहा है उसकी velocity पीवर है तो यहां भी प्रशर बन जाएगा उसको क्या कहते है P1 तो liquid माल लीजेगे वो flow करता हुआ जो है वो ऐसे आ रहा है liquid और streamline ले इसका उले different layer हो सकती है लेकिन एक कुसरे में overflow नहीं करेंगी यह streamline की विस हिस्ता हमें करने पड़ेगी अगर overflow कर गई है तो turbulent होने लग जाए ओके तो X वाले point पे जो चीजे आपने A1, B1, P1 वगरा मानी है वो जड़ा point हम लोग यहां पे यह area cross section इसको हम लोग A2 balls है ना और यहां पे जो liquid जो entry जो करा हुआ था B1 velocity के साथ महा था यहां पे जो outlet पे है बाहर निकलेगा यहां के symbol P1, B1 और A1 यहां और यहां के symbol P2, B2 और A2 यहां तो यहां पे liquid entry की है तो work is done on the liquid क्या on the liquid क्या on the liquid क्योंकि liquid को entry करने में ने against work चाहिए एक बात और हम लोग कह लें कि अगर ground level अगर यह हम कह लें और hinter level है तो यहां से एक कुछ न कुछ यह भी आप देख रहे हैं कि height है कुछ न कुछ यह भी height है suppose करने कि अगर H1 कह लें और suppose करने कि यह H2 का flow देखे तभी होगा जब level में difference हो नहीं तो flow लाने के लिए external support की यह रोध पड़ेगी जैसे कि कोई jet pump हो यह ऐसे आपको कहना पड़ेगा नहीं तो flow natural way में तभी होगा जब हम कहलने कि level का फड़त है तो यह आप बास समझ गया हूंगे इस statement भी आप इसी तरीगे ज़े लिए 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 streamlined tube xy in which ideal liquid अब ideal कहें ज़ें compressible or non-viscous वो समना कहें कि सीधे हम लोग क्या बोलने ideal liquid in a streamlined tube is flowing in a streamlined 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 then x पे हम अपला ही करें और point y पे अपला ही करें किसके लिए work done के लिए आपला ही करें work done work done on the liquid at inter work done on the liquid कितना हो जाएगा work done आप दिका जी चुकिया है अभी हमने energy आपको बदाई थी pressure energy बगर तो आप क्या दिशनेंगे force into displacement जैसा हो जाएगा force into displacement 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 है न work work निकाल रहे है force into displacement और और p1 force के आप force into displacement और force को प्रेसर में ले जाएगा तो p1 a1 और आपको बताया था कि displacement यादी उसका काम velocity है speed है कि length का काम कर जाती है तो p1 a1 b1 यह होगे similarly work done by the liquid अब यह इसके द्वार काम किया जाने by the liquid by the liquid y is equal to similarly क्या है a2 p2 a2 और p2 तो therefore network एक जेगे पर entry कर रहा एक जेगे पर outlet हो रहा है एक जेगे पर y कह रहा है तो आज और y अपोजित तो word है इसका मलब दोनों at नहीं होगे एक positive अगर तो एक negative करना पड़ेगा नहीं दोनों एक opposite है therefore network network work done network done on the liquid on the liquid is equal to हम दोनों को difference है नहीं t1 a1 v1 minus t2 a2 a2 v2 कुकि यह आपको समझ आगे होगे network done on the liquid on the liquid ही कहेंगे बट क्या जानके a1 v1 is equal to a2 v2 और इसको क्या लिख सकते है by the principle of by the principle of continuity principle of continuity भी उपने आपको बताई थी कि हर जगे पर area और velocity का जो प्रोडेक्ट है वो constant रहे जाए और किसके बराबर होता है m upon rho यानि mass upon density जहाँ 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 a1 v1 a2 b2 अगएरा पढ़े तो सबको क्या लिख सकते है m upon rho लिख सकते है so we have so we have so we have यानि हम देखें उपर की equation में network done क्या बन जाएगा network done network done network done अब हमारे पास p1 a1 v1 minus p2 a2 v2 है यहाँ पे जाए a1 v1 की सचिए रहा बई पीवन का क्या लिख सकते है m upon rho m upon rho minus q2 सचिए रहा and a2 c2 का क्या लिख सकते है m upon rho सीरा supply लब है कि e1p1 पइपरment जाएपर rlot on the q2 a2 v2 का का लिख सकते है on the q p1 e1 nus q2 और M5 इसमें हो गया तो यह हम एक इक्वेशन इसको कह सकने हैं ठीक है यानि नेट वर्गडन आ गया अब आप नेट वर्गडन जो निकाले हुए है तो आप को क्या करना चाहिए कि आप जो नेट वर्गडन होता है वो एनर्जी के चेंज यानि 보통 energy देखके हैं कि वहां पे कितना होगा वौ बर्गडन के बराबर बैठेगे तो यहां पर अब हम कानिट आँनर्जी का देखे का देखो देखें ठीक है कानिटिक आँनर्जी और कोटंचेल आँनर्जी का वेलू देखके और उसको जो है फिर हम तो बही कि लिएक कर्नेट को डिएड कए है यहाँ पर वेलोसिटी कम क्योंकि area of प्रॉस 시क्षन कुछ अचवंपों तक जादा यहाँ पर area of क्रोसिऍषन उसके कमपेर में कम यहाँ यहाँ पर velocity कम है और यहाँ पर velocity ज्यादा है, तो kinetic energy velocity very bend कर दी है है ना, जहाँ पर velocity ज्यादा है, तो यहाँ पर kinetic energy ज्यादा होगी यहाँ पर kinetic energy कम होगी तो kinetic energy में यहाँ से यहाँ तक क्या मिला, increase मिला तो increase in kinetic energy हम दो देख ले, ठीक है, और potential में जारा देखें, यह level और यह दर्बद जैसा कि फीगर में हम लोगों ने बना रखा है यह ज्यादा है और इस तो कम हो इसका वालब potential energy यहां से आते आते यहां पर कम हो जाएगी जैनि increase in kinetic energy और degrees in potential energy हमको निकाल लेना चाहिए फिर net increase in energy यानि तो उनों को subject कर देंगे चाहिए तो जो net increase in energy आएगा फिर वो किसके बराबर हो जाएगा क्यों क्योंकि हम आप सभी जानते हैं कि जो energy का जो change है वो work done के बराबर होता है यानि तभी energy को calculate करने में हमें क्या निकालने के आउसरता पड़ी किसी वज़े से work done नि अब अपने पास इतना है तो चलिया यह देखते हैं कि net increase in the kinetic energy आपने पास तो परकरार ही है आप देखे रखें कि आपने निक्रीज क्या इस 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 पर में आपने में अगर जाए तो बीटू जयाता है बात वाली फिलंस पी हाफ हम वीटू स्कूर माइनस हाफ हम वीवन स्कूर तो यहाँ में हम देखें तो हम जहने हम चाहिल को फॉर्फ मंद्स तो यह चीज है अगी, आलफो ने डिख्रीज इन पोड़ने अनरज़ी, नह बताया है कि पोड़ने अनरज़ी में डिख्रीज होगा च्यों होगा, क्यों होगा ग्राउन से यह हाइड जादा है, ग्राउन से यह हाइड कम है न, इसलिए पुटन से ने अटिमा डिग्रीज हो गए है, तो पुटन है MGH के फाम में होती है, तो MGH, H1 यानि पहले वली एनर्जी जादा है, और MGH, H2 यह पाद वली एनर्जी कम है, MGH कमल ले जाए, तो H1 माइनस H2 कह सकते हैं, देफोर, NET, INCREASE, इन दोनों एनर्जी में मिला के NET जो INCREASE हुआ, वो कितना हुआ, तो आप NET INCREASE में का कर देंगे, कि कानेटेक नर्जी और PODENCAL ENERGY को आप सब्ट्रेक कर देंगे, तो कानेटेक नर्जी माइनस PODENCAL ENERGY, यादि यो LED है, आपके पास इतना जाएगा, यादि हाफ M V2 स्क्वार माइनस V1 स्क्वार और माइनस MGH, H1 माइनस H2, ओके, तो और इसको इस नमबर PODENCAL ENERGY किसके बराबर होनीचे, वर्दन के बराबर होनीचे, बट, सक्वारत आवारत तर आवारता, यह मक्तलन के बराबर प्ड़ार न के बराबर अट dejा रिएएगर्य, वर्दन 1 or 2 वाली उक्राशन आप इस चीज़ को कह सकते हैं that increase in the energy यह मिला और यह किसके कोर होना चाहिए net working net working किजना आपने पास P1 minus P2 साथ में है M upon rho और is equal to that increase in the energy यह आपके पास है half M half M V2 square minus V1 square half M V2 square minus V1 square minus Mg H1 minus H2 वो के ऐसे इसमें कोई confusion नहीं होना चीए एक तरफ V1 minus V2 M upon rho हो गया यह रहा और एक तरफ net increase in the energy वो क्या है half M V2 square minus V1 square वो यह रहा minus Mg H1 minus H2 Mg H1 minus H2 तो यह आपने पास अब इसको हमें solve करना है तो solve करने में पहली बातो M upon rho हटना है तो यहनी M upon rho से यहाँ भी divide करने यहाँ भी divide करने यहाँ भी divide करने तो लिगने divide divide in each step in each step by M upon rho then we get then we get M upon rho से यहाँ divide करेंगे M upon rho आप लगा देंगे M upon rho M upon rho पूरा-pूरा cancel होने हैं तो यहाँ पर क्या रहेगे अधर V1 minus V2 यहाँ पर देखें half M और यहाँ M upon rho लगाए division में तो यह दो M लिखा है division के लगा M upon rho upon वाला rho यहाँ आदे और साथ में किया V2 square minus V1 square minus M G इसके नीचे भी पर दाम करें M upon rho को M और upon वाला rho यहाँ आदें H1 minus H2 तो P1 minus P2 is equals to M M cancel हो गया तो half rho V2 square minus V1 square minus यहाँ M M cancel हो गया 0 बोले जहाँ रोजी बोले 0 बोलने में तो 0 लगने लग जाता है वो impact or effect अच्छा नहीं माइंड पर डालता है 0 हम लोग 0 के बशे रोजी बोल लेने चलिए बाद एक ही है तो रोजी और H1 minus H2 आप simplify में क्या करें कि जिनके साथ symbol 111 लगे है यानि जैसे P1 है यहाँ half rho V1 square है यहाँ रोजी H1 यह सब क्या करें है एक side यह नहीं लेस्ट में लिए ले और जिनके साथ symbol 222 वाल है जैसे P2 है half rho V2 square मिल जाएगा है और रोजी H2 यह सब symbol कहां रखें right side में बाद सेपरेट करें और करके यह ही करें तो P1 plus इसमें देखें यह वाला जब जाएगा minus का है यहाँ उधर plus का हो जाएगा half rho V1 square और यहाँ भी minus का है यह वाला यहाँ जाएगे plus का हो जाएगा rho G H1 और इज इकवर तो Q2 को इधर लाए यानि Q2 plus यहाँ देखें तो half rho V2 square है यह क्या half rho V2 square और minus यह minus मिल के plus हो जाएगा rho G H2 इस तरीके से आपने देखा कैसा इस्टेटमें निकला P1 plus half rho V1 square plus rho G H1 E equal to P2 plus half rho V2 square plus rho G H2 ओके और और इन जनरल इन जनरल यह तो दो दसाओं का है इन जनरल हम 111222 से बलटादे संपली लिखे गया P plus half rho V square plus rho G H E equal to क्या लिख पाएगे constant लिख पाएगे है ना यही दो होगाएगा जिसर P1 V1 E equal to P2 V2 बलते हैं हम लोग नहीं से प्यों समने जैसे कि P1 V1 E equal to P2 V2 style बलते हैं देन हम दो क्या कहते हैं कि P B E equal to constant इसका लिख है अगर P B E equal to constant लिखा तो हम कह सकते हैं आसानी से P1 V1 E equal to P2 V2 E equal to P3 V2 ठीक वैसे आप जिसे यहाँ लागू करते हैं वैसे आप यहाँ जानने कि अगर यह constant तो आप क्या बोलेंगे दो स्टेजें में कि X और Y कि P1 plus half rho V1 E square plus rho G H1 E equal to P2 plus half rho V2 E square plus rho G S2 तो इस तरीके से कार्नोली स्थोरम का यह derivation आपको पूरा हो जाएगा तो हम आशा यही करते हैं कि आप इस derivation को अच्छे से देखें और ज़रूर इसको प्राक्टिसमेंट है क्योंकि यह important portion भी बनता है इस chapter का और इसके based numerical भी इसू बनते हैं कि पूच लिए जाते हैं तेलिए आप इसको अच्छे से त्यार गए और वीडियो क्लिट को देखें आप से हम यही request करने चाहेंगे कि आप like, subscribe और share करने ना भूजें ताकि आप भी updated रहें और minimum जिन लोगों तक भी वीडियो पहुत पाती है वो लोग भी हमसे जुड सकें और हम भी आप से जुड़े रहें सकें ओके, thank you have a nice day